पिछले वीडियो में हमने पढ़ाया था संयोजन अभिक्रिया किसे कहते हैं। वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप उसे देख सकते हैं, समझ सकते हैं। आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि ऊष्माक्षेपी रासायनिक अभिक्रिया क्या है, exothermic chemical reaction. रसायन शास्त्र के इस अध्याय से हर परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं। जिन अभिक्रिया में उत्पाद के निर्माण के साथ साथ ऊष्मा भी उत्पन्न होती है उसे ऊष्माक्षेपी रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। ऊष्मा का मतलब होता है हीट एनर्जी, यानी कोई भी जो अभिक्रिया होती है वो दो अभिकारक के बीच होती है और कुछ प्रोडक्ट का निर्माण होता है। अगर प्रोडक्ट के निर्माण के साथ साथ ऊष्मा भी उत्पन्न हो तो उसे ऊष्माक्षेपी रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। The reaction in which heat is produced along with the formation of the product are called exothermic chemical reaction. यानी ऐसा केमिकल रिएक्शन जिसमें हीट जो है प्रोड्यूस हो। एज फॉर एग्जांपल प्राकृतिक गैस का दहन। जब प्राकृतिक गैस का दहन होता है तो मीथेन सी एच फोर अभिक्रिया करती है ऑक्सीजन के साथ, तो कार्बन डाइऑक्साइड बनता है और जल बनता है और कुछ ऊर्जा उत्पन्न होती है। यानी यह यह जो प्राकृतिक गैस का दहन किस प्रकार का रिएक्शन हो गया, exothermic chemical reaction, ऊष्माक्षेपी रासायनिक अभिक्रिया। यानी प्राकृतिक गैस का दहन भी ऊष्माक्षेपी रासायनिक अभिक्रिया है। इसमें मीथेन और ऑक्सीजन मिलकर कार्बन डाइऑक्साइड और जल बनाता है, साथ में ऊर्जा उत्पन्न होती है। ऊर्जा उत्पन्न होने की वजह से ही यह ऊष्माक्षेपी रासायनिक अभिक्रिया है। दूसरा उदाहरण है श्वसन। श्वसन भी जो है एक ऊष्माक्षेपी रासायनिक अभिक्रिया है। हम सभी जानते हैं कि जीवित रहने के लिए हमें ऊर्जा की आवश्यकता होती है। यह ऊर्जा हमें भोजन से प्राप्त होती है। पाचन क्रिया के समय खाद्य पदार्थ छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाते हैं, जैसे चावल, आलू तथा ब्रेड में कार्बोहाइड्रेट होता है। इन कार्बोहाइड्रेट के टूटने से ग्लूकोज प्राप्त होता है। यह ग्लूकोज हमारे शरीर की कोशिकाओं में उपस्थित ऑक्सीजन से मिलकर ऊर्जा प्रदान करते हैं। इस अभिक्रिया का विशेष नाम श्वसन है। यानी श्वसन जो है एक अभिक्रिया है जो पाचन के बाद संपन्न होता है और हमें ऑक्सीजन मिलता है।
इसका सूत्र हो जाएगा glucose C C six H बारह ओ सिक्स एक्वेटिक फॉर्म में। ये अभिक्रिया करता है ऑक्सीजन के साथ तो बनाता है कार्बन डाइऑक्साइड और जल। इसके अलावा ऊर्जा मुक्त होती है। ऊर्जा मुक्त होने की वजह से श्वसन भी ऊष्माक्षेपी रासायनिक अभिक्रिया है, exothermic chemical reaction है। तो आज के वीडियो में हमने सीखा है exothermic chemical reaction और उसके उदाहरण। उम्मीद करता हूं कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। फिर भी आपको कोई क्वेश्चन।